ते खाना बजाओ चैनल को सब्सक्राइब कर देए और वीडियो को एक लाइक जरूर कर देए सबसे पहले आपको अपना काइन मास्टर एप ओपन करना है क्रिएट नियू पर क्लिक करना है 9 इंटू 16 की साइज को सेलेट करना है नेक्टी बटन पर क्लिक कर देना है साइड में जो सेटिंग का ओपसन है उस पर क्लिक करना है एडिटिंग का ओपसन है उस पर क्लिक कर लेना है और इसकी सेटिंग को यहाँ पर फिल स्क्रीन करना है फोटो डूरेशन को 3.5 सेकंड करना है और राइट की बटन पर क्लिक कर देना है अब आपको अपने कुछ photos को select करना है जो भी आपको status में use करना हो तो मैंने demo के लिए कुछ इस तरीके से कुछ photos को select कर लिया है starting में आ जाना है तो आपको check कर लेना है जो भी photo full screen नहीं है उनको photo पर click करना है pen and zoom के option पर click करना है और इसको zoom कर लेना है इस तरीके से और equal कर देना है तो मैं check कर लेता हूँ जो भी हमारे photo full screen नहीं है पहले photo के पास में plus का icon उस पर click करना है sunset store का option दिया गया है उस पर click कर लेना है और वाइप का ओप्सन नीचे की साइड मिल जाएगा उस पर क्लिक करना है और नीचे स्क्रोल कर लेना है स्क्रोल करने के पाद आपको glow line इस template को download कर लेना है इस transaction effect को install कर लेना है और glow line पर क्लिक करना है 0.1 वाला transaction effect फस्ट पोटो में apply कर लेना है सेकंड फोटो के पास में प्लस का icon उस पर क्लिक करना है glow line पर क्लिक करना है 0.2 वाला transition effect apply करना है तो इसी तरीके से थर्ड फोटो में कर लेना है तो आपको इसी process को सारे photos में apply कर लेना है स्टार्टिंग में आ जाना है layer पर क्लिक कर लेना है मीडिया के option को select कर लेना है मीडिया के option को select कर लेने के बाद आपको एक template को करना होगा select इस template का link प्रोवाइट कर दिया है description box में इस template को आपको इस तरीके select करना है इसकी side को यहां से full screen करना है नीचे की side scroll करना है blending के option में आ जाना है और इसकी setting को screen कर देना इस तरीके से करने के बाद आपको फिर से layer पर click करना है media के option को select करना है और एक template को करना है select इस template को download करने के लिए आप हमाले telegram को join कर सकते हैं या description में दी गई link से download कर लें तो इस तरीके से select करना है और इसकी size को full screen करना है नीची की side scroll कर लेना है blending के option में आजाना है और इसकी setting को screen कर देना है right के button पर click कर देना है तो आप देख सकते हैं सही तरीके से apply हुआ है अब layer पर click करना है media को select करना है और एक lyrics बाले song को करना है select आप चाहें तो किसी और song को भी select कर सकते हैं इस song का link provide कर दिया है description box में तो इस तरीके से आपको select कर लेना है select करने के बाद आपको नीची की side scroll करना है crop के option में आना है और crop के option में आकर इसको थोड़ा सा उपर से crop कर लेना है जो भी name लिखा है वो crop हो जाएगा तो आपको इसको song को select करना है और यहाँ पर नीचे size से set करना है और इसकी size को थोड़ा सा increase कर लेना है इस तरीके से अब आपको नीचे की side scroll करना है blending के option में आपको आ जाना है और इसकी setting को multiply कर देना है इस तरीके से अब इस तरीकी से कर लेने के बाद आपको layer पर click करना है, media को select करना है और एक white border png frame को करना है select इस png frame को आप link से download कर सकते हैं जो की description में दी गई है आप चाहें तो telegram channel को जरूर join कर लें वहाँ पर सारी links आपको आसानी से provide कर दी जाएंगे इसको full screen करना है और इसकी duration को कर देना है video के end तो आप वीडियो बन कर ready हो चुका है तो आपको मैं प्ले कर कर दिखा देता हूं किस तरीकी से video बन गया है तो दोस्तों आपने देखा हमने video बना कर तयार कर लिया है आपको ये video कैसा लगा है आप comment करकर जरूर बताएं और चैनल को subscribe कर लें और bell notification को on कर देए वीडियो के एक like जरूर कर देए मिलते हैं अगली वीडियो में जैहिंत बंदि मातराम